पुलिस के 45,000 पाउंडरिक वर्ष के ओस्ट गल्द को तनाव के लिए छुटी पर रुखने वाली छुटियों के दौरान शुपी हुई तस्वीर अनास की एक जोडी के साथ विनम्रता लपेटे लिंकन शायर पुलिस के लिए प्रचार सामगरी में दिखाई देने वाली साजन्ड लीने कारा थाइलन्ट में खुद को स्नोकलिंग करने और साइप्रस में समुद्र तट पर तुद्शीक्न चित्रों को साजहा करने मैं व्यस्त हैं एक पुलिस पोस्ट लड़की जो अपने 45,000 पाउंडिक वर्ष की नौकरी से तानाव के साथ 7 महीने तक काम कर रही थी अपने शांदार चुटियों के भरे रंगों को साजहा कर रही है लिंकन शायर पुलिस के लिए प्रमोशनल सामगरी में दिखाई देने वाले साजेंट लेएन के साइप्रस में समुद्र तट पर ताइलंड में स्नो केलिंग और शीतल तक खुद को साजहा करने में व्यस्त हैं वह ऑस्ट्रिया के अल्प्स में भी स्नो बोर्डिंग कर रही है उसके इंस्टग्राम और फेस्बुक पर तस्वीर के अनुसार स्नो बोर्डिंग स्नैप में उसने जिस चित्र के साथ लिखा था मेरे कपड़ों पर बर्फ की मातरा से मूर्ख मत बनो मैं वास्तव में समर्थ हूँ स्ची जी कारकों पिछले साल एक आंतरिक जाँच को कदाचार में ले जाने के बाद सहकर्मियों द्वारा जाँच की गई और बाद में तनाव संबंधी बीमारी के साथ हस्ताक्षर किये गए जासू सप्ट सुजान डेविस ने कहा सवाल में अधिकारी साथ महीने की अवधी के लिए बीमारी की वजह से काम से अनुपस्तित था जबकि एक आंतरिक दुराचार जाँच की गई थी इन मामलों को अप निश्कर्ष निकाला गया है और एक एर कानूनी बैठक के माध्यम से कार्य किया गया जिनके विवरण सार्वजिनिक नहीं किये गए क्यूंकि वे कम गंभीर आंतरिक मामलों से निपढ़ते हैं यह पुलिसाचर नियमो 2012 के अनुसार था जब कोई अधिकारी बीमारी के कारण काम से अनुपस्थित है नियमित संपर्क उनके साथ बनाए रखा जाता है और वे उस समय के दौरान जैसा की चुटी पर जाने सहित इच्छा करने का हगदार है जब तक कि जितनी जल्दी हो सके काम करने के लिए उनकी वापसी को प्रतिबन्धित नहीं करता है मैं संतुष्ट हूं कि इस अधिकारी के रूप में जल्द से जल्द काम करने के लिए वापस आ गया है हम जानते हैं कि हमारे कई अधिकारियों के पास व्यक्तिगत सोशल मीडिया आकाउंट हैं और निश्चत रूप से निजी जीवन के लिए हगदार हैं यदि उन खातों पर कुछ भी शामिल किया गया है जो उच मानकों का उलंगन करता है तो एक पुलिस अधिकारी को हर समय बनाए रखना चाहिए ताकि हम इसकी जांच कर सके और ठीक उसी तरह कार्य करें कि यह उचित तरीके से पेश किया जाए हाला कि सेह कर्मियों ने पुलिस कर्मियों की कगार पर गोली मार दी है एक पुलिस तरोत ने मेल उनलाइन को बताया यहे एक वरिष्ट अधिकारी है एक साजेंट 45,000 पाउंडरिक वर्ष की कमाई करता है और मेरी राय में कुछ तस्वीरें उस भूमिका में किसी के लिए उप्युक्त नहीं है व्यवारेक रूप से हर तस्वीर में वह कुछ भी नहीं के आगे पहने हुए है और कुछ वह बनती है जो बहुत ही आकरशक है लिंक इन्शाय पुलिस इस बारे में जानती है लेकिन सोशल मीडिया पर एक अधिकारी क्या साजा कर सकता है इस बारे में सक्तनीती होने के बावजूद इसे होने की इजाज़त है